हेलो गाइस, स्पर्म से बनेगा प्लास्टिक, कुछ समझ नहीं आया ना? पृथ्वी पर मौजूद अधिकतर जीव, फल, पौधे आदि की उत्पत्ति के लिए दो जैविकों की जरूरत होती है, पहला स्पर्म और दूसरा एग। जीव इन्हीं के संयोग से मिलकर बने हुए हैं। इन्हीं में से एक है स्पर्म, जिससे चीन के वैज्ञानिकों ने एक ऐसी वस्तु बनाई है जो प्लास्टिक की तरह मजबूत और लचीली है। इसके साथ ही यह बायोडिग्रेडेबल, मतलब इसे सड़ने में बहुत ही कम टाइम लगता है और यह मिट्टी को भी किसी तरह का नुकसान नहीं पहुंचाती। वैज्ञानिकों के अकॉर्डिंग यह सैल्मन मछली के स्पर्म के दो स्ट्रेन और सब्जियों के तेल से निकलने वाले रसायन को मिलाकर बनाया गया है, जो कि प्लास्टिक की तरह नरम, मजबूत और लचीला है। वैज्ञानिकों ने इसे हाइड्रोजन नाम दिया है क्योंकि इसे किसी भी आकार में चेंज किया जा सकता है। इसे आप इको फ्रेंडली प्लास्टिक भी कह सकते हैं। 2015 में आई एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग वर्ल्ड में प्रेजेंट में 50 मिलियन टन किलोग्राम डीएनए मौजूद है, जिससे प्लास्टिक जैसा पदार्थ तैयार किया जा सकता है। इससे फायदा ये होगा कि धरती से प्लास्टिक को पूरी तरह से हटाया जा सकेगा। जैसा कि हमें मालूम है, प्लास्टिक आज के टाइम में सभी के लिए प्रॉब्लम बना हुआ है। ऐसा करने से इससे छुटकारा पाया जा सकता है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Bye bye.